अजाद हाई स्कूल की आउनलाइन क्लासिस में आपका स्वागत है आज मैं आपको फिफ्थ क्लास का लेसन नंबर थ्री पड़ाने जारी हूं इस लेसन का नाम है पिता का पत्तर इस पार्ट में गांधी जी द्वारा लिखा गया एक पत्तर दिया गया है ये पत्तर उन्हों अपने पुत्तर को प्रिट्टोरिया जेल में लिखा था इस पत्तर में उन्होंने अपने बेटे को सीकh की क्या-क्या बाते बताई है ये हम स्पार्ट को पढ़कर जारेंगे अब मैं आपको इस पार्ट को पढ़कर सुनाऊंगी आपने इससे द्यान से सुनना है और समझ प्रिये पुत्र मुझे हर महीने एक पत्र लिखने और एक पत्र प्राप्त करने का अधिकार मिलता है। अब मैं पत्र लिखों किसे मुझे तुमारा खयाल आया। खयाल होता है विचार ध्यान क्यूंकि पढ़ने के समय तुमारा ही ध्यान मुझे बराबर रहता था। मेरे बारे में तुम जरा भी जिनता मत करना मैं पूर रूप से शांती में हूँ पूर रूप से यानि की पूरी तरह से आशा है कि बा अच्छी हो गई होगी मुझे मालू है कि तुम्हारे कुछ पत्र यहां आए हैं लेकिन वे मुझे नहीं दिये गए फिर भी गवर्नर की दारता से मुझे मालू हुआ कि बा का स्वास्त सुदर रहा है क्या वे फिर से चले फिरने लगी बा और तुम लोग सवेरे दूद के साथ साबुदाना बराबर ले रहे होगे और अब तुमारे बारे में कुछ कहना चाहूँगा तुम कैसे हो तुम पर जो जिम्मेदारी म पैने डाली है तुम उसके योगे हो और उसे निवा रहे होगे मुझे आशा है मैं जानता हूँ कि तुमें अपनी शिक्षा के प्रती असंतोश हैं मैंने यहां जेल में खूब पड़ा है इससे मैं यह समझ इससे मैं यह समझा हूँ कि केवल अक्षर ग्यान ही शिक्षा न बोध होता है ज्यान यदि ये दृष्टिकों से ही है और मेरे विचार से ये बिल्कुल ठीक है तो तुम सच्ची शिक्षा प्राप्त कर रहे हो आजकल तुम्हें अपनी बिबार मा की सेवा करने का अवसर मिला है रामदास और देवदास को भी तुम संभाल रहे हो यदि ये काम तुम अच्छी तरह और आनंद के साथ करते हो तो तुमारी आदि शिक्षा तो इसी के दवारा पूरी हो जाती है संसार में तीन बाते बड़ी महतबूर्ण है उनको प्राप्त कर तुम संसार के किसी भी कोने में जाओगे तो अपना निर्वाह कर पाओगे ये तीन बा अक्षर ग्यान नहीं मिलेगा वो तो तुमें मिलेगा ही लेकिन तुम उसी की चिंता करो ये मैं नहीं चाहता इसके लिए तुमारे पास अभी बहुत समय है अक्षर ग्यान तो इसलिए होता है कि जो कुछ तुमें मिला है वो तुम दूसरों को दे सको इतना और याद रख मैं विचार करता हूँ उतना ही अधिक मुझे लगता है कि गरीबी में ही सुख है अमीरी की तुला में गरीबी अधिक सुखद है खेत में गास और गड़े खोदने में पूरा समय देना बविश्य में हमें अपना जीवन निर्वाह इसी से करना है निर्वाह होता है गुजारा मेरी इच्छा है कि तुम योग्य किसान बनो सभी ओजारों को साफ और सुव विवसित रखना अक्षर ग्यान में गणित और संस्कृत पर पूरा द्यान देना बविश्य में संस्कृत तुमारे लिए बहुत उप्योगी सिद्ध होगी ये दोनों विश्य बड़ी उमर में सीखना कठिन है संगीत में भी बराबर उच्छी रखना हिंदी, गुजराती और अंगरेजी के चूने हुए बजनों एवं कवीताओं का एक संगर त्यार करना चाहिए वर्ष के अंत में तुम्हें अपना ये संगर बहुत मुल्यवान परतीत होगा मुल्यवान होता है कीमती काम के अधिक्ता से मुनिश्यों को घबराना नहीं चाहिए और ना यह सोचना चाहिए कि ये कैसे होगा और पहले क्या करूँ शान्ति चित सेव विचार पूर्वक तुमने यदि सदगुनों को प्राप्त करने की चेश्टा की तो वे तुमारे लिए बहुत उप्योगी और मुल्यवान परमानित होगे सदगुन होते हैं अच्छे गुन परमानित साबित तुमसे मुझे यही आशा है कि गर के लिए जो भी तुम खर्च करते होंगे उसका पैसे-पैसे का हिसाब रखते होंगे मुझे ये भी आशा है कि तुम रोज शाम को नियम पूर्वक प्रातना करते होंगे सूर्योद्यों से पहले उठकर प्रातना करना बहुत ही अच्छा है प्रेतन पूर्वक इम्ष निश्चित समय पर ही प्रातना करने चाहिए प्रेतन पूर्वक होता है कोशिश करके यह नियमित्वा जीवन में आगे चलकर बहुत साइह सिद्ध होगी इस पत्र को पढ़कर अच्छी तरहां समझ लेने के बाद मुझे जवाब देना जवाब जितना लंबा चाहो उतना लिख सकते हो अंत में मैं अपने प्रेम सहित ये पत्रसमाप करता हूं तुमारा पिता मोहन्दास अब देखो शब्द पिटारा सदगुन अच्छे गुन प्रेतन पूर्वक कोशिश करके पर्मानित साबित अभ्यास के लिए पाठ क्यान शुतलेक ये है कठी शब्द जिनका आपने उचारन करना है और प्रेक्टिस भी करनी है इसको लिखना भी है पून रूप द्रिष्टी कोन करतव्य निर्वाह मुल्यवान पर्मानित नियम पूर्वक प्रेतन पूर्वक नियमिता सूर्यदे मुक से ये पत्तर किसने किसको लिखा ये पत्तर गांधी जी ने अपने बेटे को लिखा गांधी जी को हर महिने कितने पत्तर लिखने का अधिकार मिला था गांधी जी को हर महीने केवल एक ही पत्तर लिखने का अधिकार मिला था गांधी जी ने पत्तर में अपने पुत्तर को क्या-क्या बाते समझाई है उत्र है गांधी जी ने अपने पुत्तर को शिक्षा की और गर की जिम्मदारे से सम्बने सभी बाते समझाई है गांधी जी ने पत्र में किन तीन महत्पुन बातों की चर्चा की है उत्र है गांधी जी ने पत्र में यह तीन महत्पुन बातें बताई हैं कि अपने आपका और इश्वर का सच्चा ग्यान प्राप्त करना कलम से गांधी जी यह पत्र कहां से लिखा गया सही उत्तर है प्रिटोरिया जेल से ख़पाट गांदी जी के अनुसार क्या अधिक सुखद है उत्तर है गरीबी गपाट गांदी जी ने अपने पुत्तर को किन दो विश्यों पर पूरा ध्यान देने के लिए कहा है इसका सही उत्तर है गणितोर सस्कृत गपाट किस समय प्रातना करना बहुत अच्छा होता है इसका सही उत्तर है सूर्योध्यों से पहले नीचे दियेगे प्रशनों के उत्तर लिखो इन प्रशनों के उत्तर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बिल जाएंगे भाशा और व्याकरन इन वाक्यों को पढ़कर बताओ की रेखांकित शब्द पुलिंग है या इस्त्रिलिंग गपाट तुम्हें अपनी शिक्षा के प्रती असंतोष है शिक्षा क्या है स्त्रिलिंग गपाट सच्ची शिक्षा तो चरित्र निर्माण और कर्टव्य का बोध है करतव्वे है PULING गरपाड अमीरी की तुल्ला में गरीबी अधिक सुखद है अमीरी क्या है STRLING गरपाड निश्चित समय पर ही प्रातना करनी चाहिए प्रातना क्या है STRLING मुझे कल ही तुमारा पत्र मिला पत्र क्या है PULING गांधी जी के स्थान पर गांदी जी को तुमारा ख्याल आया, इसमें उधारन दिया गया है, क्याएगा मुझे तुमारा ख्याल आया, गांदी जी ने यहां जेल में खूब पड़ा है, इसमें कौन सा सर्वनाम आएगा, मैंने, मैंने यहां जेल में खूब पड़ा है, गांदी जी जानते हैं कि तुम अपनी शिक्षा से असंतुष्ट हो इसमें कौन सा सर्वनाम आएगा मैं, मैं जानता हूँ कि तुम अपनी शिक्षा से असंतुष्ट हो आगे देखो शब्द बनाओ नियम, यहाँ पे पूर्वक दिया गया है हमने हर शब्द के साथ पूर्वग लगाना है और इसको खालिस्तान पर लिखना है नियम पूर्वग प्रातना पूर्वग सुख पूर्वग प्रेतन पूर्वग अब इदर देखो मुल्य के साथ क्या लगाना है वान सबी के साथ इदर वान आएगा यहां पे भी हमने इसको खालिस्तान पे लिखना है मुल्यवान दनवान गुनवान विद्यवान रंगीन शब्दों के विलोम शब्द लिखकर वाक्य पूरे करो जो हाँ पर जो रंगीन शब्द दियेंगे हैं हमने इसके उल्टा लिखना है इसका विलोम करना है कहपाट मैं दो समच्चार लाया हू एक सुखद और दूसरा दुखद खपाट अमीरी की तुल्ला में गरीबी अधिक सुखद है गपाट उससे अपनी शिक्षा के प्रती संतोष नहीं असंतोष है गपाट प्राथना सूर्योद्य से पहले करना सूर्य अस्त के बाद नहीं आगे निमलिखती शब्दों का उच्छी स्थान पर प्रयोग करो यह जो आपको शब्द दियेगे हैं आपने खाली स्थान पर बरने है यह आपने खुद करना है आगे निचे लिखे शब्दों को उच्छी स्थान पर बरते हुए आवेदन पत्तर को पूरा करो दन्यवाद